नमस्कार, मैं हूँ सच्चिदानंद वशिष्ठ। और सज्जनों, जिस समय पर हम मकान की नींव लगाते हैं, गृह प्रारंभ करते हैं, उस समय पर हम दुविधा में फंस जाते हैं। कोई कहता है यहां नींव लगाओ, कई वास्तुकार कहते हैं ईशान में नींव लगाओ। तो वहां पर जब अलग-अलग विचार वहां पर सामने आते हैं तो हम कंफ्यूज हो जाते हैं, मतलब भ्रम हो जाता है कि हम कहां नींव लगाएं। और बहुत सी बार ऐसा भी होता है, नींव लगाने वाला ब्राह्मण अगर वहां पर है, कभी-कभी उसको भी जो है ये पूर्ण जानकारी नहीं होती, तो हम वहां पर धर्म संकट में फंस जाते हैं। देखिए, नींव जब हम लगाते हैं तो मकान का जो हमारा चौकोर प्लॉट है उसमें चार दिशाएं होती हैं, पूर्व, पश्चिम, उत्तर और दक्षिण। इन चीजों को आप जानते हैं। लेकिन चार विदिशा होती हैं, यानी उनको कोण कहा जाता है। जहां पर पूर्व और उत्तर का मेल होता है उसको ईशान कोण कहा जाता है, उत्तर पूर्व कहा जाता है, नॉर्थ ईस्ट कहा जाता है। और जहां पूर्व और दक्षिण का जो मेल होता है, जो कोना बनता है, उसको हम साउथ ईस्ट कहते हैं, यानी अग्निकोण कहते हैं। और जो दक्षिण और पश्चिम का कोना जहां पर बनता है उसको हम नैऋत्य कोण कहते हैं। और इसके पश्चात एक कोण बच जाता है उत्तर और पश्चिम का कोना, उसको हम वायु कोण कहते हैं या वायव्य कोण कहते हैं, उसको नॉर्थ वेस्ट कहा जाता है। अब चार कोण हैं तो वास्तु का जो नाग है वो चारों कोणों में भ्रमण करता है और चारों कोणों के अंदर अलग-अलग महीनों में तीन-तीन महीने वो एक कोण पर रहता है। एक कोण पे मुंह होगा, एक कोण पे पीठ होगी और एक कोण पे उसकी पूंछ होगी। एक कोण खाली खाली रहता है। तो शास्त्र ये कहता है कि जो कोण खाली है उस कोण के ऊपर आप जो है नींव लगाइए, शिलान्यास कीजिए, bhoomi pujan कीजिए।
और जहां पर उसका फण है, मुंह है, वहां पर अगर आपने लगा दिया तो अशुभ होता है, क्योंकि जब नाग का मुंह दबेगा तो वो जो है आपको क्षति पहुंचाए बगैर नहीं रह सकता। नाग की जहां पर पीठ है तो वो अगर कोना दबेगा तो भी वो आपको क्षति पहुंचाए बगैर नहीं रहता। और जहां पर उसकी पूंछ होती है वहां अगर आपने दबा दी, यानी वहां पर शिलान्यास कर दिया, तो भी वो जो है नुकसानदायी होता है। फण दाबे तिरिया डसे, जहां पर उसका फण है और वहां पर आपने नींव लगा दी तो उस मकान के अंदर स्त्रियां प्रायः जीवित नहीं रहती। फण दाबे तिरिया डसे और पूंछ दबे भरतार, जहां उसकी पूंछ है और वहां आपने शिलान्यास कर दिया, भूमि पूजन कर दिया, नींव लगा दी, तो भरतार यानी स्वामी, गृह स्वामी, उसके जीवन को खतरा होता है। और जहां पर उस नाग की पीठ है तो फण दाबे तिरिया डसे, पूंछ दबे भरतार, और जो कोई दाबे मध्य में तो होए कुटुंब संहार। तो वहां पर पूरे कुटुंब में कुछ ना कुछ विनाश होता रहता है। गलत जगह पर नींव लगा करके फिर बाद में साल में, दो साल में, पांच साल में फिर आदमी विचार करता है, यार मेरे घर में ये दुर्घटनाएं क्यों हो रही हैं, मेरे घर में ये दुर्घटनाएं क्यों हो रही हैं, मेरे ऊपर तो किसी ने कुछ कर दिया, मेरे ऊपर काला जादू कर दिया, मेरे ऊपर किसी ने मूठ छोड़ दी, मेरे ऊपर किसी ने चौकी रख दी है। ये सब बातें नहीं होती। लेकिन अगर आपने नींव ही सही समय पर और सही दिशा के अंदर अगर आप लगाएंगे, और वास्तु अलग है, कहाँ किचन होनी चाहिए, कहाँ पूजा स्थान होना चाहिए, कहाँ दरवाजा होना चाहिए, ये बातें बाद की हैं। सबसे पहले नींव शिलान्यास जो हम कर रहे हैं। अब क्या है कि तीन दिशाओं के अंदर, उस पूरे चौकोर के अंदर तीन दिशाओं को नाग ने पकड़ रखा है, एक दिशा खाली है और वो अलग-अलग मंथ में अलग-अलग जगह पर होती है, वो मैं आपको बताने का प्रयास कर रहा हूं। सबसे पहली बात यह है कि जब सूर्य सिंह राशि में, या ये कहिए वृष राशि, मिथुन राशि और कर्क राशि में होता है, तो उस समय पर ये 14 मई से लेकर के और 16 अगस्त तक अगर आप नींव लगा रहे हैं तो आप कहां लगाएंगे, उसके लिए बताया है शास्त्र कि केवल नैऋत्य कोण खाली रहता है। तो वहां पर आपको 14 मई से लेकर के 16 अगस्त तक नैऋत्य कोण के अंदर नींव लगानी चाहिए।
अब 16 अगस्त के बाद यानी 17 अगस्त से और तीन महीने नाग अलग कोण पर वो जगह छोड़ देता है और दूसरे कोण पर आ जाता है। तो वहाँ पर जब सूर्य सिंह राशि में, कन्या राशि में और तुला राशि में होता है तो उस समय पर 17 अगस्त से लेकर के 16 नवंबर तक आपको नींव जो है वो कहाँ लगानी है, कौन सा कोना खाली रहता है, उसके लिए अग्नि कोण, दक्षिणी पूर्वी कोण, साउथ ईस्ट कोण, वहाँ पर आपको नींव लगानी चाहिए। अब इसके पश्चात अगस्त तक आप पहुँच गए तो अब अगस्त के पश्चात आपको जो है नींव जब लगानी पड़ेगी तो 17 अगस्त से लेकर के और 16 नवंबर तक ये जो है मैंने आपको बताया कि अग्निकोण के अंदर लगेगी। अब 16 नवंबर से लेकर और 12 फरवरी तक सूर्य वृश्चिक राशि में, धनु राशि में और कुंभ राशि में होता है। धनु राशि में सूर्य रहता है तब तो नींव लगती ही नहीं है, पौष का महीना होता है। लेकिन जब भी इन तीन महीनों के अंदर अगर कहीं नींव लगेगी तो वो नींव जो है वो आपकी लगेगी ईशान कोण में, जहाँ सब कोई बताता है। और इस ईशान कोण में लगने वाली नींव के लिए लोग इंतजार करते हैं कि ईशान में कब लगेगा, क्योंकि ईशान कोण सब दिशाओं में और विदिशाओं में सबसे पवित्र और सबसे श्रेष्ठ और सबसे शुभ होता है। लेकिन वहाँ अगर नींव लगा रही है, लगा रहे हैं तो कभी भी आप लगा रहे हैं तो वहाँ नहीं लगाएँगे। लेकिन वहाँ पर अगर आपको लगाना है तो 16 नवंबर से लेकर के और 12 फरवरी के बीच में आपको नींव लगानी है तो आप ईशान कोण के अंदर नींव लगाइए। अब एक कोना बाकी रहता है और वो कोना है वायव्य कोण। तो 13 फरवरी से लेकर के और 14 मई के बीच में सूर्य उस समय पर कुंभ, मीन और मेष राशि में होते हैं। तो जब मीन राशि में होते हैं उस समय फिर मल का महीना होता है, तो उस समय तो नींव लगती नहीं है। लेकिन फिर भी इन दो महीनों के अंदर जो कि कुंभ राशि में और मेष राशि में सूर्य रहेंगे उस समय पर नींव लगेगी। तो वो नींव जो है कहाँ लगेगी, वो कौन सा कोना है जो उस समय पर खाली रहता है, जिसमें फण भी नहीं है, पीठ भी नहीं है, पूंछ भी नहीं है, और वो है वायव्य कोण, अर्थात उत्तर पश्चिम का कोना, नॉर्थ वेस्ट। वहाँ पर आप नींव लगाएँगे तो घर सुखी होगा, संपन्न होगा, स्वस्थ होगा और धनवान होगा, विद्या संपन्न, हर कोई व्यक्ति सदाचरण से युक्त वहां पर होंगे। और इस प्रकार से आपको नींव लगानी चाहिए। बाकी और कोई भी अगर आपको जानकारियों की आवश्यकता है, जैसे ज्योतिष से संबंधित है, कोई व्यापार, संतान, विवाह से संबंधित कोई समस्या है या कोई वास्तु से संबंधित कोई समस्या है, तो वो आप इन नंबरों पर संपर्क करके कार्यालय से जो है अपॉइंटमेंट लेकर के कार्यालय की सेवाएं अर्पण करके और आप जो भी जानना चाहते हैं वो जान करके और आप लाभ उठाएं। और सज्जनों, कई दफा लोग ये कमेंट कर देते हैं कि पूरी ज्ञान की बातें बताने के बाद आप ये कहते हैं कार्यालय की सेवाएं अर्पण करके, तो ये तो परमार्थ नहीं हुआ। भाई, हम आपके लिए परमार्थ कर रहे हैं, आप हमारे लिए परमार्थ कीजिएगा। ये सेवा का आदान प्रदान है। आपको कुछ जानकारी चाहिए, हम आपको जानकारी दे रहे हैं, तो वो उसका जो है पत्र पुष्प जो भी वहां पर है, जो नियुक्त किया जाता है, वो आपको अर्पण करना चाहिए और लाभ वहां पर आपको लेना चाहिए। नमस्कार।
हमारे यहाँ वैदिक ब्राह्मणों के द्वारा सभी प्रकार के पूजा-पाठ, कर्मकांड, संगीत में विवाह, गृह क्लेश, काल सर्प दोष, व्यापार में रुकावट व नवग्रहों की पूजा आदि कराई जाती है। हमारे संपर्क सूत्र हैं 7838898421। दैवज्ञ सच्चिदानंद वशिष्ठ जी से वास्तु, ज्योतिष, वैदिक अनुष्ठान, पूजा-पाठ, महामृत्युंजय पाठ, शतचंडी पाठ, बगलामुखी पाठ, भैरव अनुष्ठान आदि। राशि रत्न, रुद्राक्ष, कवच आदि हेतु संपर्क करें। हमारे संपर्क सूत्र हैं 7838898421। हमारी website है www.Shree Vashishth dot com।